Hello everyone, welcome to Vedemy. I welcome you to this very unique session जिसमें कि हम सी एलिगेंस डेवलपमेंटल biology के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन इस बार जिस तरीके से हम पढ़ेंगे वो होगा माइंड मैप। तो ये एक तरीके से आपके सामने एज ए एग्जाम्पल रखा जा रहा है कि चाहे कितना भी लेंदी चैप्टर हो, उसको अगर आप माइंड मैप में कन्वर्ट कर देते हो और उनके की पॉइंट्स को सिर्फ मेंशन कर देते हो तो वो आपको मदद करते हैं बाकी सब चीजों को जो भी उस टॉपिक से रिलेटेड हो उसको बहुत ही बेटर तरीके से लर्न करने में। अक्सर बच्चों को बहुत ज्यादा दिक्कत होती है जब वो किसी भी टाइप का थ्योरी सब्जेक्ट पढ़ रहे होते हैं जिसमें कि उनको बहुत सी चीजें जो है मतलब कि एज अ की पॉइंट देखने को मिलता है और उस टाइम पे वो बहुत ज्यादा कंफ्यूज चलते हैं कि हाँ एक्चुअल में हम किस तरीके से उन सारी चीजों को एक साथ आ, मतलब कि बहुत क्रिस्प तरीके से कैसे कन्वर्ट करें। तो ये मेरी एक कोशिश है आपके सामने एज ए एग्जाम्पल, जिसके थ्रू आप समझ सकते हैं कि कैसे आप किसी भी कॉम्प्लेक्स टॉपिक को जो है माइंड मैप में कन्वर्ट कर सकते हैं। और ये माइंड मैप मेक श्योर आपके कंसेप्ट गेन, आप अगर आपने पहले से कंसेप्ट गेन करके रखा है तो ये माइंड मैप आपके रिवीजन टाइम में आपकी बहुत ज्यादा मदद करते हैं, क्योंकि आप एक बार चीजों को सीख चुके हो, अब आपको पॉलिश करना होता है जब आप रिवीजन टाइम में चल रहे होते हो। उस वक्त पे जरूरी होता है कि कोई भी टॉपिक आपके सामने क्रिस्प फॉर्म में रखा जाए, क्योंकि डिटेल आप ऑलरेडी पढ़ चुके होते हो। और कुछ टॉपिक तो ऐसे होते हैं कि अगर आप रिवीजन टाइम में उनको एक तरीके से डील ना करो तो आप एग्जाम के पहले पहले जो है उन सभी चीजों को लगभग एक तरीके से भूल जाते हो। तो बहुत से ऐसे टॉपिक होते हैं जिनको एग्जाम में मतलब बैठने से पहले रिवाइज करना जरूरी होता है। डेवलपमेंटल biology एक ऐसा यूनिट है जो कि सेम डिमांड करता है। आपने कितने ही अच्छे से डेवलपमेंटल biology पहले पढ़ी हो, लेकिन अगर आप एग्जाम से पहले रिवाइज करके नहीं गए, मेनली म्यूटेशन केसेस, जीन्स वगैरह रिवाइज करके नहीं गए, तो चांसेस होते हैं कि आप क्वेश्चन डील नहीं कर पाओगे। लेकिन बच्चों को क्या दिक्कत आती है कि डेवलपमेंटल biology बहुत ज्यादा एक्सपेरिमेंटल और थ्योरेटिकल एक यूनिट हो जाता है। अब उसको कैसे क्रिस्प तरीके से कन्वर्ट करें, ये बहुत बड़ा चैलेंज होता है। तो आज इस सेशन में आप यही देखेंगे कि मैंने सी एलिगेंस जैसे लेंदी चैप्टर को कैसे जो है माइंड मैप में कन्वर्ट कर दिया, एक बहुत ही क्रिस्प तरीके से कन्वर्ट कर दिया है। मेक मेक श्योर ये जो माइंड मैप है ये उन्हीं बच्चों की मदद करता है जिन्होंने एटलीस्ट एक बार उस टॉपिक को बहुत ही डिटेल में पढ़ा होगा। अगर आपने जिंदगी में कभी भी सी एलिगेंस नहीं पढ़ा है तो मे बी फिर आप इस वीडियो से उतना ज्यादा बेनिफिट नहीं गेन कर पाएंगे। लेकिन अगर आपने अपनी लाइफ में सी एलिगेंस को एक बार दो बार डिटेल में पढ़ा है तब ये वीडियो जो है आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहने वाली है।
इनफैक्ट ये जो चैप्टर है मैं खुद इसको पढ़ाने में लगभग पांच से छह घंटे मिनिमम लगाती हूँ बच्चों के साथ, जिससे कि हम ये पूरा चैप्टर डील कर पाते हैं। कभी कभी तो ऐसा होता है कि पांच छह घंटे से भी ज्यादा टाइम लग जाता है इस एक चैप्टर को कंप्लीट तरीके से डील करने में। लेकिन आप देखेंगे कि आज जो है हम इस माइंड मैप की मदद से इस पर्टिकुलर चैप्टर को लगभग आप कह सकते हो पंद्रह से बीस मिनट में डील कर लेंगे। लेकिन अगेन जैसे कि मैं डिस्क्लेमर दे रही हूँ, ये माइंड मैप उन्हीं बच्चों के लिए यूजफुल है जिन्होंने अपनी लाइफ में पहले कभी जो है इस चैप्टर को, that is C elegans developmental biology chapter को पहले एक बार या दो बार डिटेल में पढ़ के रखा है और अब वो रिवीजन टाइम के लिए एक ऐसा तरीका ढूंढ रहे हैं जिससे कि वो सी एलिगन को बहुत जल्दी याद कर पाए। तो चलिए देखते हैं कि इस माइंड मैप में आपको क्या गेन करने को मिलता है और एक्चुअल में क्या ये आपके माइंड में एक मैप क्रिएट कर पाता है regarding regarding the C elegans developmental biology and its different event. So let's proceed. तो मेरा नाम है Jyoti Kumari और आप मुझे Vedemy पे देख रहे हैं। आपको अगर हम लोग की कोशिशें पसंद आती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, एज वेल एज इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। चलिए तो देख सकते हैं आप यहाँ पे सी एलिगन की बात करते हैं हम, तो सी एलिगन क्या है, एक नीमाटोड कैटेगरी में आता है, राइट। ये एक ऑर्गेनिज्म जो है नीमाटोड कैटेगरी में आता है। इसको मॉडल ऑर्गेनिज्म कंसीडर किया जाता है क्योंकि जो भी हमारे टारगेट्स होते हैं लेबोरेटरी में करने वाले, लेबोरेटरी में जितने भी हम आ, कह सकते हो आप जीन टारगेट करते हैं या किसी मैनिपुलेशन को हम स्टडी करना चाहते हैं, मॉडिफिकेशन को स्टडी करना चाहते हैं, उस वक्त पे ये सी एलिगन मॉडल ऑर्गेनिज्म की तरह काम करता है। इसमें दो सेक्स पाए जाते हैं, मेल एंड फीमेल। फीमेल जो होती है उसको अक्सर जो है सॉरी मेल एंड हर्माफ्रोडाइट होता है। हर्माफ्रोडाइट को अक्सर जो है फीमेल की तरह देखा जाता है और हर्माफ्रोडाइट that is sperm और एग दोनों ही प्रोड्यूस कर सकती है। इसी वजह से हर्माफ्रोडाइट जो है क्रॉस फर्टिलाइजेशन भी कर सकती है, जिस वक्त पे ये फीमेल की तरह एक्ट करेगी और जो स्पर्म है वो मेल से आएगा, या फिर ये सेल्फ फर्टिलाइजेशन भी कर सकती है, यानी कि इसी की बॉडी से रिलीज हुआ स्पर्म इसी के एग से जो है एक तरीके से फ्यूज करेगा। तो ये दोनों ही इवेंट आपको देखने को मिल सकते हैं। सी एलिगन में हमको ऑटोनॉमस एंड कंडीशनल स्पेसिफिकेशन दोनों ही केसेस देखने को मिलते हैं। इनफैक्ट सी एलिगन में एक बहुत ही बढ़िया सा इवेंट है जिसे हम कहते हैं वल्वा इंडक्शन। वल्वा का फॉर्मेशन जो है ये लगभग लार्वल स्टेज में होता है और वल्वा लगभग बाईस सेल्स का मिलकर बना होता है। वल्वा एक्चुअल में है क्या? तो वल्वा जो है फीमेल में एक सेक्स सेपरेटर्स की तरह काम करता है और ये सर्व करता है एक ऐसे पाथ, मतलब कि एक ऐसे ओपनिंग की तरह जहां से स्पर्म एंट्री लेगा और फर्टिलाइज एग जो है गोनाड्स को लीव करेगा। और लोकेशन वाइज अगर हम बात करते हैं तो ये जो वल्वा है ये मिड वेंट्रली प्रेजेंट रहता है सी एलिगन की बॉडी में। इसके अलावा इसमें जो है एंकर सेल्स भी पाए जाते हैं सी एलिगन में, जो कि सोमैटिक गोनाड सेल्स होते हैं। और पैराक्राइन जक्स्टाक्राइन सिग्नलिंग एक साथ काम करती है ताकि वल्वा का फॉर्मेशन किया जा सके। तो सी एलिगन में जो हमें मेन मेन इवेंट पढ़ना होता है वो है एंकर सेल का फॉर्मेशन, वल्वा का इंडक्शन और mutation cases, cleavage, axis formation and specification, जिसमें कि A B cell, P one cell और ई एम एस सेल चले आते हैं।
अब अगर हम एंकर सेल के फॉर्मेशन की बात करें तो अभी अभी हमने देखा कि एंकर सेल क्या होते हैं, सोमैटिक गोनाडल सेल्स होते हैं। तो इनका फॉर्मेशन कैसे होता है देखिए, तो कभी भी हम सी एलिगन की बात करते हैं, वाइल्ड टाइप सी एलिगन की बात करते हैं, let's consider hermaphrodite की बात करते हैं, क्योंकि जब भी आप एक पॉपुलेशन देखोगे उसमें हर्माफ्रोडाइट का नंबर आपको ज्यादा देखने को मिलता है, हेंस हम इसी को जो है कंसिडर करके चलते हैं। तो हर्माफ्रोडाइट में क्या होता है, दो सेल्स एडजेसेंट बेसिस पे पाए जाते हैं जिनका नाम है Z one dot triple P and Z four dot triple A. ये जो दोनों की दोनों सेल्स होते हैं they are equivalent cell, क्योंकि दोनों के पास कैपेबिलिटी होती है कि फ्यूचर में चल के ये एंकर सेल बन सकते हैं। तो होता क्या है कि इनमें बाई चांस इवेंट होता है और कोई एक सेल सेलेक्ट हो जाता है। It could be Z one dot triple P और it could be Z four dot triple A. इसी को हमने यहाँ cell one and cell two लिखकर जो है मेंशन किया है। अब इनमें से कोई एक सेल होता है जो कि क्या करता है, लैग टू का फॉर्मेशन करने लगता है। लैग टू यहाँ पे डेल्टा की तरह काम करता है, यानी एक लिगेंड की तरह काम करता है। जो सेल लैग टू का प्रोडक्शन करता है वो सेल फ्यूचर में चल के एंकर सेल बन जाता है, और जो सेल लैग टू का प्रोडक्शन कर रहा होता है वो लिन ट्वेल्व का प्रोडक्शन नहीं करता है। इनफैक्ट उसका अपोजिट वाला सेल जो है वो लिन ट्वेल्व का एक तरीके से प्रोडक्शन करता है। लिन ट्वेल्व एक्चुअल में यहाँ पे नॉच की तरह काम करता है, यानी रिसेप्टर की तरह काम करता है। तो जिस सेल में लिन ट्वेल्व प्रोड्यूस हो रहा है उसमें लैग टू नहीं बन रहा है, जिसमें लैग टू बन रहा है उसमें लिन ट्वेल्व नहीं बन रहा है। जिसमें लिन ट्वेल्व बनता है वो सेल आगे चल के यूट्रीन टिश्यू बन जाते हैं या यूट्रीन प्रिकर्सर टिश्यू बन जाते हैं। तो एक तरीके से आप ये भी कह सकते हो कि एंकर सेल बनने के लिए लिन ट्वेल्व नहीं चाहिए और यूट्रीन टिश्यू बनने के लिए लिन ट्वेल्व चाहिए, ठीक है। तो जो सेल लिन ट्वेल्व बना रहा होता है वो लैग टू बहुत ही कम अमाउंट में प्रोड्यूस करता है और आगे चल के वो अमाउंट नील भी हो जाता है। और जो सेल लैग टू बना रहा होता है वो लिन ट्वेल्व नहीं बनाता या बहुत ही कम अमाउंट में बना रहा होता है in a very initial stage. अब अगर इनके म्यूटेशन केसेस की बात करते हैं तो क्योंकि हमको ये चीज समझ में आ गई कि लैग टू चाहिए किसके लिए, एंकर सेल बनाने के लिए, और लिन ट्वेल्व चाहिए यूट्रीन टिश्यू बनाने के लिए। तो अगर आप लिन ट्वेल्व का लॉस ऑफ फंक्शन करवा दो तो उस केस में क्या हो जाएगा, लिन ट्वेल्व दोनों में से किसी सेल में पाए नहीं जाएंगे, यानी दोनों सेल में लैग टू पाया जाएगा। हेंस दोनों के दोनों सेल एंकर सेल बन जाएंगे, जिसे हम यहाँ पे ए सी कह रहे हैं। अगर आप गेन ऑफ फंक्शन म्यूटेशन करवा दो, यानी gain of function of what, gain of function of lin twelve, अगर आप दोनों सेल में गेन ऑफ फंक्शन करवा दो तो दोनों सेल लिन ट्वेल्व बनाने लगेंगे। That is indication कि दोनों के दोनों यूटेरिन प्रिकर्सर टिश्यू बन जाएंगे। और इसका वाइस वर्सा कंडीशन भी आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि एंकर सेल का फॉर्मेशन कैसे हुआ। अब ये एंकर सेल का फॉर्मेशन हमने क्यों पढ़ा, क्योंकि एंकर सेल आगे चल के जो है इंड्यूसर की तरह काम करेगा, इसीलिए एंकर सेल के बारे में हमें पता होना जरूरी है। अगला आता है वल्वा इंडक्शन, कि वल्वा कैसे फॉर्म होता है।
तो शुरुआत में क्या होता है, लगभग ट्वेल्व सेल्स होते हैं, ठीक है, और उन ट्वेल्व सेल्स में से जो है सिक्स सेल्स को सेलेक्ट किया जाता है। जिन सेल को सेलेक्ट किया जाता है उन्हें हम वी पी सी कहते हैं, that is vulva precursor cell कहते हैं। जिन छह सेल को सेलेक्ट किया जाता है एक्चुअल में उनमें लिन थर्टी नाइन का एक तरीके से एक्सप्रेशन होता है, और हम मानते हैं कि ये लिन थर्टी नाइन जो है यही ट्वेल्व में से सिक्स सेल का सिलेक्शन कर रही है। ये जो छह सेल का सिलेक्शन होता है वो होते हैं पी थ्री से लेके पी एट, और बाकी जो सेल्स होते हैं that is starting from P one to P twelve, इनमें से जो है पी थ्री से लेकर पी एट तक का सिलेक्शन होता है, वो जो छह वी पी सी होते हैं उस फॉर्म में, और बाकी जो सेल्स होते हैं वो आपस में फ्यूज करके हाइपोडर्मिस बनाने लगते हैं। ये जो पी थ्री से लेके पी एट है, इनमें से पी फाइव से लेके पी सेवन, इन्हीं सेल्स को जो है लिन थ्री नाम का सिग्नलिंग मॉलिक्यूल मिलता है, और यही तीन सेल आगे चल के वल्वा बनाने में मदद करते हैं। तो कुछ की फैक्टर की बात करें तो यहाँ पे जो एंकर सेल है वो इंड्यूसर की तरह काम करता है और हेंस वो लिन थ्री का प्रोडक्शन करता है जो कि इंडक्टिव सिग्नल की तरह काम करता है, यानी मॉर्फोजन की तरह काम करता है। लिन थ्री जो है होमोलॉग है एपिडर्मल ग्रोथ फैक्टर का जो कि एनिमल्स में पाया जाता है। लेड ट्वेंटी थ्री की बात करें तो लिन थ्री क्योंकि लिगेंड है तो लिगेंड का रिसेप्टर होना चाहिए, तो लेड ट्वेंटी थ्री जो है रिसेप्टर की तरह काम करता है। और लेड ट्वेंटी थ्री जो है लगभग सारे ही वी पी सी पे प्रेजेंट रहता है, यानी starting from three to eight, P three से लेके पी एट तक सभी पे प्रेजेंट रहते हैं। छह वी पी सी जो है ये इक्विवेलेंस ग्रुप बनाते हैं और वी पी सी का डिफॉल्ट फेट होता है हाइपोडर्मिस या स्किन बनाना या एपिडर्मिस बनाना। इसके अलावा लिन ट्वेल्व यहाँ भी काम करता है लेकिन किसी और तरीके से, that is lateral inhibition कराने में मदद करता है। चलिए समझते हैं कि वल्वा फॉर्म कैसे होता है। ये रहे वो सिक्स वी पी सी जिनका की सिलेक्शन हुआ है। ये ऊपर की तरफ रहा एंकर सेल। एंकर सेल जिस सेल के सबसे नजदीक रहता है उसी के पास लिन थ्री का अमाउंट सबसे ज्यादा जाता है। जिस सेल के सबसे क्लोज रहता है वो होता है पी सिक्स, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसलिए लिन थ्री का हाईएस्ट कंसंट्रेशन पी सिक्स को मिलता है, lowest concentration P five and P seven को मिलता है, एंड लगभग निल अमाउंट यानी कि ना के बराबर P eight, P four and P three को मिलता है, जिसकी वजह से हाईएस्ट कंसंट्रेशन पाकर पी सिक्स जो है प्राइमरी वी पी सी बन जाता है, लो कंसंट्रेशन पाकर P seven and P five जो है सेकेंडरी वी पी सी बन जाते हैं, एंड लगभग ना के बराबर कंसंट्रेशन पाकर P eight, P four, P three ये टर्शरी वी पी सी बन जाते हैं। ये प्राइमरी वी पी सी आगे चल के डिवाइड करता है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी तीनों के तीनों डिवाइड करते हैं और आगे चल के वल्वा का फॉर्मेशन करते हैं। लेकिन जो टर्शरी वी पी सी होते हैं वो आगे चल के अपना डिफॉल्ट फेट ले लेते हैं, that is hypodermis बनाने का काम करते हैं। पी सिक्स क्योंकि प्राइमरी बना है तो वो चाहता है कि और कोई प्राइमरी ना बने, इसके लिए क्या करता है, पी सिक्स जो है P seven and P five को लेटरली इनहिबिट करता है with the help of Lin twelve.
जिसकी वजह से सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी फेट पी सिक्स के पास पाया जाता है और पी सेवन और पी एट के पास सेकेंडरी फेट पाया जाता है। तो ये था पूरा का पूरा वल्वा इंडक्शन का प्रोसेस। अब इसमें अगर हम म्यूटेशन केसेस की बात करते हैं तो मान लीजिए अगर एंकर सेल ना हो या लिन थ्री ना हो या लेट ट्वेंटी थ्री ना हो, लिन थर्टी नाइन ना हो या वी पी सी ना हो, इन तीनों ही केसेस में कभी भी वल्वा नहीं बनेगा, यानी वल्वालेस फिनोटाइप आपको देखने को मिलेगा। अगर लिन थ्री का कंसंट्रेशन लो हो गया या रिड्यूस हो गया तो उस टाइम पे सिर्फ एक ही वी पी सी बनेगा, वो होगा प्राइमरी, जिसकी वजह से आगे चल के वल्वा भी फॉर्म नहीं होगा। अगर तीन सेंट्रल वी पी सी को आप डिस्ट्रॉय कर देते हो तो जो बाकी तीन बचे हैं that is three, four and eight, वो जो है एक तरीके से वल्वा बनाने में पार्टिसिपेट करने लगेंगे। और अगर लिन थ्री को आपने ओवर एक्सप्रेस कर दिया तो आपको मल्टी वल्वा कंडीशन देखने को मिलेगा। तो ये थे mutation cases regarding the vulva formation. अब अगर हम क्लीवेज की बात करते हैं तो इनमें जो क्लीवेज होता है, जो जाइगोट बनता है उसका एक तरीके से जो क्लीवेज होता है वो होता है रोटेशनल होलोब्लास्टिक, जो कि एक तरीके का एसिमेट्रिक डिवीजन होता है, जिसमें कि जो सेल्स हमको मिलता है, एक जब भी डिवीजन होता है तो एक हमको स्टेम सेल मिलता है और फाउंडर सेल मिलते हैं। यहाँ पे जो फाउंडर सेल है वो A B, M S, E, C, D हो सकते हैं और stem cell P one, P two, P three, P four हो सकते हैं। अब क्लीवेज की बात करते हैं तो देखिए पहला क्लीवेज जब होता है तो A B and P one बनता है, ए बी फिर A B anterior, A B posterior में डिवाइड होता है और P one E M S and P two में डिवाइड होता है। Then A B anterior जो है वो लेफ्ट एंड राइट में डिवाइड होता है और ए बी पोस्टीरियर भी जो है लेफ्ट एंड राइट में डिवाइड होता है। E M S, M S और ई में डिवीजन करता है, P two C and P three में करता है, फिर P three D and P four बनाता है और पी फोर फिर जर्मलाइन बनाता है। और इन सब के ये रिस्पेक्टिव फेट्स होते हैं, यानी कि आगे चल के ये ब्लास्टोमियर क्या करने वाले हैं। इस तरीके से पी वन से लेके पी फोर स्टेम सेल है और बाकी जो सेल्स हैं यहाँ पे वो सोमैटिक सेल की तरह काम करते हैं। ये डिवीजन में कैसे दिखते हैं ये भी आप यहाँ पे इजीली देख सकते हैं। तो ये था डिवीजन प्रोसेस जो कि मेनली रोटेशनल होलोब्लास्टिक फॉर्म में होता है। फिर आता है इनका anterior posterior axis formation and D B axis formation, यानी कि dorsal ventral axis formation. Anterior posterior axis की बात करें कि इनमें एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस कैसे फॉर्म होता है, तो जब स्पर्म की एंट्री होती है तो स्पर्म जो साइड ऑक्यूपाई करता है एग के अंदर, स्पर्म का जो प्रोन्यूक्लियस होता है जिस साइड को वो ऑक्यूपाई करता है वो फ्यूचर में चल के पोस्टीरियर पोल बन जाता है। उतना ही नहीं, उसी साइड में जो है पी ग्रैन्यूल्स भी आप फ्यूचर में चल के एक्यूमुलेट होते हैं और वहां पर par one and par two proteins भी आके फ्यूचर में एक्यूमुलेट होते हैं। ये वाली साइड फ्यूचर में पोस्टीरियर बनती है, यानी कि ये बनती है जहां पे मेनली जो है आपको पी ब्लास्टोमियर्स देखने को मिलेंगे। इसका अपोजिट साइड जो होता है वो एंटीरियर बनता है और वहां पे par three and par six protein का मेनली एक्यूमुलेशन होता है। एपी एक्सेस जो है फर्स्ट डिवीजन से पहले ही लगभग डिटरमाइन हो जाते हैं और सेकेंड जो एपी एक्सिस को डिफाइन करने का तरीका होता है वो होता है पी ग्रैन्यूल्स के द्वारा। पी ग्रैन्यूल का जो लोकलाइजेशन होता है वो मेनली माइक्रोफिलामेंट के द्वारा किया जाता है। इस तरीके से जो है एपी एक्सिस बनता है। डीवी एक्सिस यानी डोर्सल वेंट्रल एक्सिस की बात करें तो जो फोर्थ सेल स्टेज होता है उस वक्त पे एबीपी जहां पे प्रेजेंट होता है वो वाला साइड फ्यूचर में डोर्सल बनता है और ईएमएस जहां पे प्रेजेंट होता है वो वाला साइड फ्यूचर में वेंट्रल बन जाता है। तो ये था हमारा डीवी एक्सिस फॉर्मेशन। अब बात करते हैं यहाँ पे स्पेसिफिकेशन की, कि स्पेसिफिकेशन इनमें कैसे होता है, यानी कि कौन से सेल किस तरीके से स्पेसिफाई होते हैं। तो सबसे पहले ए बी और पी वन की बात कर लेते हैं। तो ए बी सेल जो है कंडीशनली स्पेसिफाइड होते हैं और P one cell autonomously specified होते हैं। ए बी सेल को अगर आप आइसोलेट करते हो तो सिर्फ ये फ्रैक्शन ऑफ सेल बना के रुक जाता है, लेकिन पी वन सेल को अगर आप एक तरीके से आइसोलेट करोगे तो ये अपना नॉर्मल फेट गेन कर लेता है। That is the indication कि पी वन ऑटोनोमस शो कर रहा है और ए बी जो है कंडीशनल शो कर रहा है, क्योंकि ए बी को जो है पी वन का इंटरेक्शन चाहिए अपना नॉर्मल फेट गेन करने के लिए। कंडीशनल स्पेसिफिकेशन जो है एंडोडर्मल सेल लीनिएज को बनाने में भी मदद करता है। एग्जाम्पल के लिए देखिए, जब आप फोर्थ सेल स्टेज देखेंगे तो उस टाइम पे E M S P to से जो है एक तरीके से इंटरेक्ट कर रहा होता है, इस तरीके से प्रेजेंट रहता है ब्लास्टोमियर में। तो जब E M S P to से इंटरेक्ट करता है उसी वक्त पे एम एस और ई बनता है। ई फ्यूचर में जो है एंडोडर्मल फेट रखता है और एम एस मेसोडर्मल रखता है। लेकिन अगर मान लीजिए आपने पी टू को हटा दिया तो ई एम एस जो है दो एम एस सेल बना लेगा यहाँ पर, ठीक है, और एम एस सेल बना लेगा मतलब कि यहाँ पे जो है एंडोडर्म बनाने वाला जो सेल है वो नहीं बनेगा, यानी कि ई सेल यहाँ नहीं बनेगा जो फ्यूचर में चल के इंटेस्टाइन बनाएगा। तो इसलिए बोला है कि अगर एंडोडर्मल सेल लीनिएज की बात करें तो यहाँ कंडीशनल स्पेसिफिकेशन की जरूरत होती है, क्योंकि ई एम एस सेल को पी टू जो है कंडीशनली स्पेसिफाई कर रहा होता है। कैसे स्पेसिफाई कर रहा होता है वो भी हम आगे देखेंगे। इसके अलावा जो पी टू सेल है वो ई एम एस की तो मदद कर ही रहा होता है, वो ए बी पी और ए बी ए सेल की भी मदद कर रहा होता है। अभी जो दोनों के दोनों पाथवे है इसको हम एक साथ यहाँ पे डील करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पी टू सेल जो है ई एम एस के साथ किस तरीके से इंटरेक्ट कर रहा है। पी टू क्या करता है, पी टू जो है मॉम टू पेप्टाइड को सिक्रीट करता है और ई एम एस सेल के ऊपर जो मॉम फाइव पेप्टाइड होता है जो कि रिसेप्टर की तरह काम करता है उससे आके बाइंड कर जाता है। ये जो सिग्नलिंग होती है वो क्या करती है, ई एम एस को एम एस और ई में डिवाइड करने में मदद करती है। इतना ही नहीं, पॉप वन जीन का एक्शन जो है एम एस बनने वाला जो फेट होता है वहां देखा जाता है और पॉप वन जीन का एब्सेंस जो है या फिर नो एक्शन ई सेल के फेट में देखा जाता है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो पी टू की अगर बात करते हैं तो ए बी पी और ए बी ए के केस में कैसे डिस्टिंग्विश करता है, तो पी टू जो है ए बी पी के साथ इंटरेक्ट करता है। पी टू के सरफेस पे A P X one delta protein होता है और ए बी पी और ए बी ए सेल के ऊपर जो है that is G L P one नाम का रिसेप्टर होता है। पी टू जब ए बी पी से इंटरेक्ट करता है तो ए बी पी को वो एक तरीके से न्यूरॉन एंड हाइपोडर्मिस में कन्वर्ट करता है, लेकिन ए बी ए से वो इंटरेक्ट नहीं कर सकता, इसीलिए ए बी ए जो है neuron hypodermis and that is pharynx बन जाता है।
इसीलिए एबीपी और एबीए में सिर्फ फर्क इतना है कि एबीपी को मौका मिल जा रहा है पी टू से इंटरेक्ट करने का और एबीए को ये मौका नहीं मिल रहा है। तो अगर आप एबीपी और एबीए को स्वैप कर दो अगर एक मतलब एक दूसरे की जगह पे, तो भी आपको नॉर्मल फेट देखने को मिलेगा, क्योंकि एबीपी की जगह अगर एबीए आया तो वो क्या बनाएगा, न्यूरॉन एंड हाइपोडर्मिस बना देगा। लेकिन एबीपी की खासियत उसको कहां से मिल रही है, सिर्फ पी टू के इंटरेक्शन की वजह से। तो अगर आप एबीपी को पी टू से अलग कर दोगे तो एबीपी जो है एक तरीके से एबीए की तरह बिहेव करने लगेगा। तो ये था पूरा का पूरा केस, और जितना सारा इंपॉर्टेंट पोर्शन है जो कि सी एलिगेंट में पूछा जाता है वो हमने यहाँ पे इस वीडियो में जो है कवर किया, और आपने देखा कितने क्रिस्प तरीके से कवर किया। और जिन बच्चों ने ऑलरेडी डिटेल में पढ़ रखा है उनको पता है कि ये काफी ज्यादा आसान था, और जिस तरीके से हमने इसका पूरा माइंड मैप क्रिएट किया है उस तरीके से अगर आप पढ़ते हैं तो आपको इजीली जो है, मतलब मैं तो बोल बोल के पढ़ा रही हूँ इसलिए मुझे लगभग पंद्रह बीस मिनट का भी टाइम लगा, लेकिन अगर आप सेल्फ रिवीजन करोगे तो आपको उससे भी कम टाइम लगेगा। पांच से छह मिनट में जो है आप एक पूरा का पूरा चैप्टर रिवाइज कर सकते हो अगर आपके पास ऐसे माइंड मैप्स रेडी हो तो। तो अगर आपको हमारे साथ डिटेल में अगर पढ़ना है C S I R NET के लिए, GATE के लिए, तो आप हमारा जो है बैच ज्वाइन कर सकते हो Vedemy पे, जहां पे C S I R NET और GATE के जो कोर्सेस हैं वो फिलहाल में रन हो रहे हैं। Csir का दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर का बैच जो है फिलहाल में रन हो रहा है, तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे साथ अपने Csir की तैयारी as well as GATE twenty twenty five की तैयारी कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत होती है तो इस कॉन्टैक्ट नंबर पे आप टीम को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और अपनी क्वेरी को जो है रिजॉल्व करवा सकते हैं। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपको ये कोशिश कैसी लगी और आपने कितना बेनिफिट गेन किया। Thank you so much everyone, will see you soon in the next session.